नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Edusat लेक्चर में। आज हमारे साथ हैं Dr. Baldevanand Sagar, जो कि Sanskrit समाचार से जुड़े रहे हैं आकाशवाणी में 41 साल से, दूरदर्शन में 21 साल से। इतने सारे अनुभव के साथ आज ये हमारे साथ फिर से जुड़े हैं अपनी उस श्रृंखला को पूरा करने के लिए जिसमें हम पिछले दो लेक्चर्स, दो व्याख्यानों में बात कर चुके हैं Sanskrit पत्रकारिता, इतिहास और आधुनिक स्वरूप। हम आज और चर्चा करेंगे उन्हीं के द्वारा लिखित और संपादित किताब जिसमें उन्होंने Sanskrit पत्रकारिता इतिवृत्तम अनुनातन अनुनातन स्वरूपम च, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। आज आइए हम स्वागत करते हैं Dr. Baldevanand Sagar का।
नमस्कार उन्नति जी। मित्रों, बहुत बहुत प्रणाम के साथ शुभकामनाएं। कल ही हम लोगों ने इस वर्ष की जो दीपावली उत्सव है उसका मनाया, आयोजन किया। आज आपके सामने Sanskrit पत्रकारिता भाग तीन, व्याख्यान तीन पर हम बात करेंगे। हमने इससे पहले जो बात की है इसमें डेढ़ सौ वर्ष का जो Sanskrit पत्रकारिता का इतिहास है उस पर किस तरह से धीरे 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 हमको पता चलता गया और विद्वानों ने उस पर लिखा है। तो मैंने नाम दिए थे, चौदह नाम दिए थे, श्री गुरु प्रसाद शास्त्री, श्री दीनानाथ शास्त्री सारस्वत, एम कृष्णमाचार्यार और R N Dandekar ji, Chintaharan Chakravarti ji, V Raghavan ji, Shankarlal Sharma ji, Ganesh Ram Sharma, Ramgopal Mishra ji. Ramgopal Mishra ji Delhi विश्वविद्यालय के ही आ, हमारे प्राचार्य रहे हैं और उन्होंने Sanskrit साहित्य के इतिहास पर शोध किया, पीएचडी थीसिस लिखी, लेकिन हिंदी में। और श्रीधर भास्कर वर्णेकर साहब, जिन्होंने Sanskrit भवितव्यम साप्ताहिक पत्र आरंभ किया था और अभी भी चल रहा है, नागपुर से प्रकाशित होता, जिसकी हम चर्चा करेंगे। और श्री लीना रस्तोगी जी उनकी संपादिका है और श्री चंद्रगुप्त वर्णेकर उनके श्रीधर भास्कर वर्णेकर साहब के सुपुत्र, बड़े सीनियर पत्रकार है, वो प्रबंध संपादक है। वो पत्रिका बहुत पैंसठ वर्ष से वो पत्रिका चल रही है, साप्ताहिक Sanskrit भवितव्यम। तो श्री भास्कर वर्णेकर साहब, राधा वल्लभ त्रिपाठी जी एक प्रमुख नाम जो बहुत अच्छे साहित्यकार और काव्यालंकार विद्वान हैं हमारे Sanskrit साहित्य के, उन्होंने इसके Sanskrit पत्र पत्रिकाओं का इतिहास उसमें कई लेख लिखे हैं। लाला शंकर गयावाल, ये युवा हमारे विद्वान हैं Sanskrit के और भारतीय Sanskrit पत्रकार संघ के हमारे संयुक्त सचिव हैं और वे भरतपुर में राजस्थान विश्वविद्यालय में काम कर रहे हैं और उन्होंने लेख लिख के जो समस्त Sanskrit पत्र पत्रिकाओं की एक सूची बनाई है। महेश चंद्र शर्मा जी रायपुर छत्तीसगढ़ में हैं और उन्होंने भी काफी इस पर काम किया है। राम प्रकाश दास जी, जो पिछली बार मैं नाम नहीं ले सका था, डॉक्टर राम प्रकाश दास जी, जो आकाशवाणी दूरदर्शन में भी उन्होंने काम किया है और एक हिंदू चेतना करके पत्रिका है उसके संपादक रहे हैं। और उसके बाद मैंने श्रीमती चेतना जी का संदर्भ दिया था, जिन्होंने अपना Sanskrit पत्रकारिता और विशेष राजस्थान की Sanskrit पत्रकारिता ऐसा पुस्तक अपना शोध प्रबंध उनका है और उन्होंने ये प्रकाशित किया है, लिखा है। तो ये पंद्रह नाम है। इन्होंने आ, जो संदर्भ जहां जहां से मिले उसको अपने लेखों में और अपने थीसिस में लिखा है और उनकी उपादान सामग्री के द्वारा मैंने प्रयास किया है कि व्यवस्थित रूप से और आधुनिक स्वरूप क्या है Sanskrit पत्रकारिता का, उस बात को लेके अपनी पुस्तक में उसका संदर्भ दूं। तो उन्नति जी, मैंने ये सब सारा जैसे आपको कहा है कि अब हम बात आगे बढ़ाते हैं कि Sanskrit पत्रकारिता की खूबी क्या है। देखिए, अंग्रेजी में, हिंदी में, उर्दू में जो अखबार छपते हैं तो ठीक है, अंग्रेजी एक वर्ग विशेष के लिए है, हिंदी हिंदी बेल्ट जिसको हम उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार या ये राज्य कहे झारखंड वगैरह उसमें चलता है।
उत्तर प्रदेश
लेकिन Sanskrit के साथ क्या है कि पूरे भारत में, चाहे वो कश्मीर हो, दक्षिण भारत हो, नॉर्थ ईस्ट हो, पूर्व उत्तर भारत हो, गुजरात हो, महाराष्ट्र, सभी जगह कोई ना कोई पत्र पत्रिकाएं हमेशा से रही है।
Sanskrit में रही हैं।
तो इसलिए इसको अगर हम संख्या करें, आज देखें तो निन्यानवे पत्रिकाएं अभी चल रही है, उसके पूरी सूची मैंने अभी कुछ दिनों पहले ही बनाई और सर्कुलेट की है। तो इतनी सारी पत्र पत्रिकाएं, दैनिक पत्र तो तीन ही है, लेकिन मासिक, साप्ताहिक, द्विमासिक, षाण्मासिक, वार्षिक पत्रिकाएं खूब है। तो इसका आधुनिक Sanskrit पत्रकारिता के साथ इसको जोड़ के हमें अगर देखें तो पूरे भारत को जोड़ने के लिए या एक अंडर करंट हम कहें कि पूरे भारत की जो भावनात्मक और सांस्कृतिक एकता है उसको बनाए रखने के लिए Sanskrit ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो इसलिए Sanskrit पत्र पत्रिकाणां माध्यमेनैव अद्यापि कन्याकुमारी तो हिमालयं यावत् भारतम सांस्कृतिकम आध्यात्मिकम भौगोलिकम च ऐक्यम अनुभवति।
मैं दक्षिण भारत में चला जाऊं और मुझे तमिल या कन्नड़ या तेलुगु नहीं आती है और Sanskrit आती है और वहां का विद्वान Sanskrit बोलता है, तो मैं अपनी बात उनके साथ इंटरेक्ट कर सकता हूं, विचार विनिमय कर सकता हूं। पहले भी रहा है और आज भी है। अंग्रेजी आ गई है, अपनी जगह पर है, इसलिए सर्वेषु राज्येषु संस्कृतम पठितम लिखितम मुद्रितम प्रकाशितम च सत, माने सभी राज्यों में Sanskrit पढ़ी जाती है, लिखी जाती है, प्रिंट की जाती है और प्रकाशित विज्ञापित की जाती है। सत व्यवहृतम अक्षिलक्षी क्रियते यतो ही एतत् अमृतम वर्तते। अब यहां कुछ तार्किक लोग या बौद्धिक लोग कहेंगे कि आप इसको अमृत क्यों कहते हैं? तो अमृत का अर्थ होता है जो मृत नहीं है, जो जिसमें प्राण नहीं है। Sanskrit के साथ ऐसा रहा है कि सर्वदा वो कभी जनजीवन से हटके रही है, लेकिन हमेशा ये जीवित रही है, भारत का प्राण रही है। भारत की आध्यात्मिक, सांस्कृतिक, ऐतिहासिक जितनी भी संपदाएं, परंपराएं, चिंतन है, वो इसमें है, इसीलिए इसको अमृत कहा जाता है। अब आइए हम बात करते हैं कि स्वतंत्रता से पहले किस तरह से Sanskrit पत्रकारिता जीवित थी और क्या-क्या इसने योगदान किया। तो इसके लिए आधुनिक स्वतंत्र भारते, आधुनिक Sanskrit भारत में Sanskrit पत्रकारिता क्षेत्रे, Sanskrit Journalism में अनेकाः नूतनाः मासिक्यः, द्विमासिक्यः, साप्ताहिक्यः, पाक्षिकश्च Sanskrit पत्रिकाः प्रकाश्यन्ते। आधुनिक भारत में अब नई नई monthly, bimonthly, weekly और फोर्टनाइटली Sanskrit मैगजीन प्रकाशित हो रही है। परम च लेकिन स्वतंत्रता वाप्ते प्राक, इंडिपेंडेंस मिलने से पहले स्थिति ही एतादृशी नैवासी, ऐसी स्थिति नहीं थी। संस्कृते दैनिक वार्तापत्रस्य प्रकाशनम सर्वथा दुष्करम कार्यम। डेली न्यूज़पेपर Sanskrit में निकालना बहुत कठिन काम है, क्योंकि उसके लिए सबसे पहली बात है इंफ्रास्ट्रक्चर, आधार स्वरूप चाहिए, धन चाहिए, विज्ञापन चाहिए, ग्राहक चाहिए, पाठक चाहिए और लेखक तो चाहिए ही चाहिए। और वो Sanskrit की स्थिति, जो भौगोलिक स्थिति आप कहें, राजनीतिक स्थिति कहें, उसमें कम होने से पाठक कम हो गए, ग्राहक कम हो गए, विज्ञापनदाता कम हो गए, तो डेली न्यूज़पेपर निकालना बहुत मुश्किल था। लेकिन फिर भी कुछ ऐसे समर्पित Sanskrit जीवी, Sanskrit अभिमानी, Sanskrit विद्वान, Sanskrit अनुरागी लोग थे जिन्होंने ये कार्य किया। उनमें से संस्कृते दैनिक वार्तापत्रस्य प्रकाशनम सर्वथा दुष्करम कार्यम तदपि सप्तोत्तर ऊनविंश शततमे वर्षे सत्रह सौ उन्नीस सौ सात में जान्युआरी मासस्य प्रथम दिनांकात्, जान्युआरी की पहली तिथि से जयंती इत्याख्यम प्रथमं Sanskrit दिनपत्रम केरल राज्यस्य त्रिवेंद्रम नगरात् प्रकाशितमासीत्।
1907 1 जनवरी को जयंती नाम का एक अखबार, दैनिक अखबार त्रिवेंद्रम से प्रकाशित होना शुरू हुआ और उसके संपादक थे दो लोग, कोमल मारुताचार्य और लक्ष्मीनंद स्वामी। हम उनका पुण्य स्मरण कर रहे हैं। ये महान पुरुष जिन्होंने Sanskrit का दैनिक अखबार 1907 में प्रकाशित किया। परम च, लेकिन उनके साथ ये घटना हुई कि वित्तस्य ग्राहकाणाम च अभावात, धन और ग्राहक पाठक के अभाव के कारण कतिपय दिवसानंतरमेव अस्य प्रकाशनम स्थगितम। इस जयंती नाम का जो डेली न्यूज़पेपर 1907 1 जनवरी को प्रकाशित हुआ था वो बंद हो गया। अब Sanskrit पत्रकारिता या इतिहास इदम नूनम अवधेयम, Sanskrit पत्रकारिता में इस बात को खास ध्यान रखना जरूरी है कि Sanskrit पत्रकारिता के विकास में प्रायः मासिक पत्रिकाणां प्रकाशनेन, जो monthly मैगजीन है उसका काफी योगदान रहा है इसमें उन्नति जी। वो यूँ कि डेली न्यूज़पेपर के रूप में तो नहीं हुआ, लेकिन जो monthly मैगजीन थी उसमें विद्वानों के लेख छपते थे, रिसर्च पेपर या कोई विशेष लेख या सूचनात्मक लेख, तो उसके कारण जो भी हमारे मासिक पत्र पत्रिकाएँ थी वो इसमें ज्यादा योगदान देती रही है। अच्छा, अब मैं आगे करूँ, इसमें थोड़ा ये ब्लॉक हो गया है, तो आ, मैं जब तक ये ठीक होता है आपसे बात करूँ कि क्यों मासिक पत्र पत्रिकाओं का योगदान माना जाएगा, क्योंकि इसको प्रकाशित करने में संपादक को या Sanskrit विद्वान को ज्यादा डेली न्यूज़पेपर के अलावा बोझ कम है, प्रेशर कम है। किस तरह से मैं आपको बात करूँ गांडीवम पत्र की, जो आजकल डॉक्टर संपूर्णानंद Sanskrit विश्वविद्यालय से आरंभ होता है। गांडीवम जो है वो राम बालक शास्त्री जी ने आरंभ किया वाराणसी में, और इस पत्र को प्रकाशित साप्ताहिक रूप में चार पेज में या छह पेज में वो करते रहे, लेकिन उसके बाद भी उनको कठिनाइयाँ कई आई उसको मैनेज करने में। लेकिन मासिक पत्रिका है तो उसको आराम से आप मैनेज कर सकते हैं, उसका प्रबंधन सही होगा, वितरित हो सकता बाय पोस्ट। पहले तो व्यवस्था थी, आजकल तो ऑनलाइन हो गया है तो आसान हो गया है, लेकिन पहले उसको प्रिंट होने के बाद पैकेज में बना के पोस्ट ऑफिस से जो है भेजा जाता था और हफ्ते दस दिन में मिलता था वो पत्र, तो उसका योगदान काफी रहा है। ठीक जी जी
एक प्रश्न पूछना चाहूँगी मैं यहाँ पर। जिस तरह की पत्रकारिता हम जर्नलिज्म की बात करते हैं जो दैनिक में होती है या जो मासिक में होती है, क्या इनका स्वरूप फ़र्क अलग-अलग नहीं है? जहाँ पे हम ज़्यादातर साहित्यिक लेख या रिसर्च देखते हैं वो मासिक में आता है, और दैनिक जहाँ पत्रकारिता है उधर का स्व, उस का स्वरूप फ़र्क है।
जी।
तो इस तरह से Sanskrit Journalism अब क्या ज़्यादातर लिटरेरी और साहित्यिक हो रही है?
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा पूछा। आपने जैसे कहा कि जो दैनिक अखबार है उसमें तो डे टू डे की घटनाएं हुई और उसमें संपादकीय, संपादक अपनी ओर से लिखता है, फिर आलेख होता है, राइट अप होता है, जिसमें जो राजनीतिक, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं हैं उस पर टिप्पणियां होती है और पाठकों के पत्र होते हैं, कुछ विज्ञापन होता है, फिर बाजार की बात होती, खेल कूद की बात, ये सारा एक दैनिक पत्र है।
जी। जी। जी।
और वो अखबार जैसे आजकल दूसरी अंग्रेजी और हिंदी के हैं तो उनको इतना विज्ञापन मिलता है, मतलब आर्थिक निर्भरता उनकी इतनी अच्छी होती है और विज्ञापन जरूरी है तो वो सस्टेन करता है।
जी।
लेकिन जो मासिक पत्रिका है उसमें क्या है कि डे टू डे घटनाएं नहीं होने से जो लेख है और खास करके अनुसंधानात्मक लेख, शोध लेख, और शोध लेख में जो शैक्षिक क्षेत्र के एकेडमिक फील्ड के विद्वान लोग होते हैं, जो अलग अलग विषय के हो, संगीत के हो, कला के हो, विज्ञान के हो, भाषा के हो, वो अपना लेख लिखते हैं और उस पत्रिका में मासिक में मुद्रित होता है और लोगों के पास पहुंचता है।
जी। जी।
तो आपने जैसे कहा कि दैनिक जो पत्रकारिता है अब 2015 और आने वाले 2016 में इसका बहुत स्वरूप बदल गया है और उसकी मूल, उसकी जो वजह है, कारण है, वो है सूचना क्रांति।
जी। जी। जी।
अब तो अभी सितंबर में एक दैनिक अखबार शुरू हुआ Sanskrit का उन्नति, वो उसका नाम है संप्रति वार्ता, डॉट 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 संप्रति वार्ता आप करेंगे तो डेली न्यूज़पेपर ऑनलाइन, और वो शुरू हुआ है केरल से, आ, श्री शंकराचार्य विश्वविद्यालय है कालड़ी में, वहां के जो Sanskrit पत्रकारों की टीम है आ, उन्होंने किया है।
जी। जी। हम्म हम्म।
और वो सब लोग यहाँ हमारा एक आ, सम्मेलन हो रहा है दिसंबर में अक्षरधाम में, दो दिन का, 10 और 11 दिसंबर को, तो उसमें वो पूरी टीम आ रही है। इस तरह से बहुत सारी टीमें, जैसे पुणे से पूरी टीम आ रही है। तो अब Sanskrit पत्रकारिता, मेरा जो ये आग्रह है बार बार Sanskrit पत्रकारिता के बारे में, वो इसलिए कि इसका पहले स्वरूप केवल पढ़े लिखे लोगों के सामने था। अब क्या है, थोड़ा भी जो Sanskrit, किंचिदपि संस्कृतम जानन्ति ये जना, तेपि संस्कृतम पठित्वा दैनंदिन घटना विषये किमपि ज्ञातुम अर्हन्ति। डे टू डे की घटना को Sanskrit में समझ सकते हैं।
समझ सकते हैं।
ऑनलाइन जैसे संप्रति वार्ता है, उसके बाद एक ई जर्नल है प्राची प्रज्ञा, वो भी हमारे राष्ट्रीय Sanskrit संस्थान का कैंपस है बलाहर हिमाचल में, वहां के विद्वान, युवा विद्वान डॉक्टर सुज्ञान महा महांती करके हैं, वो प्रकाशित करते हैं, ऑनलाइन मैगजीन है।
जी। हम्म हम्म।
इस तरह से डॉक्टर विपिन झा करके एक युवा विद्वान है, वो जाह्नवी करके एक मैगजीन उन्होंने शुरू की है, त्रैमासिक ऑनलाइन है। तो अब ऑनलाइन होने से सभी घटनाओं को Sanskrit में वो पढ़ सुन सकते हैं। और जो मासिक पत्र है वो तो गंभीर अध्ययन के लिए है। और डॉक्टर हमारे Sanskrit के बहुत बड़े विद्वान, आपने नाम भी सुना होगा, ज्ञानपीठ अवार्डी है डॉक्टर सत्यव्रत शास्त्री जी, हमें उनसे पढ़ने का अवसर मिला है दिल्ली विश्वविद्यालय में।
जी।
उनको मैंने जब अपनी ये पुस्तक दिखाई तो उन्होंने एक ईमेल मुझे भेजा और उन्होंने कहा कि आपने ये पुस्तक जो लिखी है बहुत अच्छा कार्य हुआ है, लेकिन Sanskrit पत्रका पत्रिकाओं की जो भूमिका गंभीर लेखों की है उस बारे में विशेष इसका संदर्भ देंगे कि मासिक पत्रिकाएं जो आज तक हुई, डेढ़ सौ वर्ष तक चली है, उसमें गंभीर लेख हुए।
जी।
और आगे भी मैं चर्चा करूंगा पंडित अंबिका दत्त व्यास जी के कैसे उनका पूरा उपन्यास शिवराज विजय पहले पत्रिकाओं में छपा, उसके बाद में पुस्तकाकार में छपा।
जी। पुस्तकाकार।
तो आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया कि किस तरह से मासिक पत्रिका और दैनिक पत्र उसमें अंतर है। और अब आगे हम आशा करते हैं कि Sanskrit के जो युवा कर्मी है वो अपना ई मैगजीन शुरू करें। बहुत आसान है, ब्लॉगिंग, बहुत सारे ब्लॉग्स लिखे जाते हैं और हार्ड कॉपी भी छापे, और इस तरह से Sanskrit पत्रकारिता पुनः लाइमलाइट में आएगी, राष्ट्रीय जो मेन स्ट्रीम है उसके साथ जुड़ जाएगी और हर कोई कह सकेंगे कि वयम संस्कृतम जानीमहे, हम Sanskrit जानते हैं।
जी जी। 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 यस।
थोड़ा बहुत तो सब जानते हैं।
जी ज़रूर।
हमें जब भी कोई मिलते हैं उन्नति तो वो पूछते हैं, आ, हम भी दसवीं में Sanskrit पढ़े थे, हमने भी आठवीं में Sanskrit पढ़ी है।
जी।
जब वो आकाशवाणी की बात और न्यूज़ की बात सुनते हैं फिर वो एक श्लोक बोल देते हैं या कोई कोई ना कोई सूक्ति बोल देते हैं।
जी। जी।
तो Sanskrit के संस्कार सभी में है, क्योंकि हमारी जो मातृभाषा है हिंदी, गुजराती, पंजाबी जो भी है वो तो है ही है, वो स्वाभाविक है।
जी। हम्म।
Sanskrit परिष्कृत भाषा है, माने हमें जब अपने विचार परिष्कृत रूप में सामने लोगों के सामने रखने हैं और एक ध्वनि विज्ञान है तो वो ज्यादा अच्छी तरह प्रभावी रूप से रख सकते हैं और अपनी सांस्कृतिक पूरी संपदा के साथ जुड़ के रख सकते हैं।
जी।
तो इसलिए इसका महत्व है भाषा के रूप में।
जी।
तो मैंने आपसे बात कही कि किस तरह से जयंती आ, आ, पत्र जो है वो दैनिक पत्र आरंभ किया आ, कोमल मारुताचार्य जी और लक्ष्मीनंद स्वामी दोनों संपादकों ने। और एक बात मैं अभी और यहां कहना चाहूंगा, जब केरल की बात आई है, क्योंकि केरल में Sanskrit की परंपराएं ज्यादा जीवित है ये मैं कहना चाहूंगा। वैदिक परंपरा तो है ही है, लेकिन कला जैसे कुड़ियाट्टम है या वहां के दूसरी जो नृत्य विधाएं और संगीत की विधाएं, वेद परंपरा है, वो वहां है। अभी 2 अक्टूबर को वहां का एक जन्म करके टीवी चैनल है जो कि मलयालम में है, 24 घंटा मलयालम में वो वहां से त्रिवेंद्रम से प्रसारण करता है। उन्होंने शाम को 5 बजे आधे घंटे की Sanskrit न्यूज बुलेटिन शुरू की है और वो Sanskrit में पूरा प्रसारण होता है। तो इसीलिए ये जयंती अखबार जो जब जिसकी मैं चर्चा कर रहा हूं वो भी केरल से त्रिवेंद्रम से शुरू हुआ था, बाद में स्थगित हो गया। मैं जिस बात पे कहा कह रहा था कि मासिक पत्रिकाणां प्रकाशनेन सहेव Sanskrit पत्र पत्रिकाणां विकासः आरब्धः। अब आइए विस्तार से देखते हैं। 1866 यानी ठीक डेढ़ सौ वर्ष पूर्व, एक सौ उनचास वर्ष पूर्व जून मासस्य प्रथम दिनांकात, जून महीने के पहले दिनांक से काशी विद्या सुधा निधि, ये पत्रिका का नाम है, इति प्रथमा Sanskrit मासिक पत्रिका monthly मैगजीन काशीतः प्रकाशिता। मैंने पहले भी संदर्भ दिया था डॉक्टर वेद प्रताप वैदिक जी का, जिन्होंने हिंदी पत्रकारिता विविध आयाम करके एक बहुत दो भाग में पुस्तक प्रकाशित की है, जिसमें हमारे आधुनिक हिंदी अंग्रेजी पत्रकारिता के विद्वानों के लेख है अलग अलग, और उसका संपादन वैदिक जी ने किया है। उसमें उन्होंने उदंत मार्तंड जो हिंदी की प्रथम पत्रिका है उसका संदर्भ दिया है। ठीक वैसे काशी विद्या सुधा निधि Sanskrit पत्रकारिता की प्रथम पत्रिका है जो काशी से प्रकाशित हुई थी, और इसका अपरम नाम अस्या पत्रिकायाः पंडित पत्रिका, इसको पंडित पत्रिका भी बोलते थे। यानी डेढ़ सौ वर्ष पूर्व ये मासिक पत्रिका आरंभ हुई। अस्याः पत्रिकायाः प्रमुखोद्देश्यमासीत्, इस पत्रिका का, मासिक पत्रिका का प्रमुख उद्देश्य था दुर्लभानाम अप्रकाशितानाम च ग्रंथानाम प्रकाशनम। उन्नति जी, आपको एक और आप, आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। दुर्लभ माने रेयर और अप्रकाशित, बहुत सारे विद्वान अपनी अपनी जगह लिखते हैं लेकिन वो प्रकाशित नहीं कर पाते हैं।
जी जी। अनपब्लिश्ड। जी।
तो ये जो काशी विद्या सुधा निधि पत्रिका थी उसका लक्ष्य था कि हम उन ग्रंथों को, लेखों को प्रकाशित करें जो अभी तक प्रकाशित नहीं हुए या रेयर है, यानी थे लेकिन अभी वो रेयर हो गए तो उनको दोबारा प्रकाशित करें।
जी।
अस्याम पत्रिकायाम अनेके प्राचीनाः प्रामाणिकाः Sanskrit ग्रंथाः प्रकाशिता। जो Sanskrit ग्रंथ थे, जो प्रामाणिक ऑथेंटिक ग्रंथ थे और पुराने थे और लोगों के सामने नहीं थे, उनको इस काशी विद्या सुधा निधि ने प्रकाशित किया।
जी।
इसके बाद 1871 विद्योदयः नाम्नी संस्कृतस्य मासिक पत्रिका प्राकाश्यमागता। 1871 में विद्योदय नाम की एक मासिक पत्रिका प्रकाशित शुरू हुई, प्रकाशन उसका शुरू हुआ। अनया सहेव, और इसी विद्योदय पत्रिका के साथ ही Sanskrit पत्रिका सु व्यंग शैली अपि आरब्धा। अब इसका विशेष योगदान विद्योदय का था कि जो लेख, कविताएं, काव्य जो भी छपता था इसमें, वो व्यंग शैली में, सैटायर के रूप में आरंभ किया जाता था, और ये परंपरा Sanskrit में भी आरंभ हुई।
व्यंग
पहले भी था, जैसे मैं अगर आपको कहूं पंडित राज जगन्नाथ तेरहवीं शताब्दी के शाहजहां के दरबार के राजकवि, जिन्होंने भामिनी विलास, रसगंगाधर जैसे ग्रंथ लिखे और उनके काव्य गंगा लहरी और पांच लहरियां हैं, अद्भुत कवि पंडित राज जगन्नाथ। तो उन्होंने, उनकी अन्योक्तियां बड़ी प्रसिद्ध है। अन्योक्तियां माने सैटायर, सैटायर के रूप में।
सटायर।
तो वो परंपरा थी, लेकिन जनजीवन में उस परंपरा को प्रचारित करने में विद्योदय नाम की पत्रिका ने विशेष महत्व, भूमि, महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
और 1871 में ही इसी वर्ष में पटना से, पटना डिस्ट्रिक्ट में बांकीपुरा जगह है, बांकीपुर, वहाँ से दामोदर शास्त्री जी ने विद्यार्थी नाम की एक मासिक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया। पत्रिका का नाम है विद्यार्थी। मैं जितने भी हायर एजुकेशन के अपने विद्यार्थी है, संस्कृतानुरागी और जो पत्रकारिता के विद्यार्थी कहिए या शोधार्थी कहिए वो है, उनसे निवेदन करूँगा कि ये सब पत्रिकाएँ, क्योंकि मैंने भी यहाँ आर्काइव में जाके देखा कि कुछ पत्रिकाएँ पुरानी मिले और कुछ मुझे मिली भी है और उसको मैंने संग्रह किया और अवसर आने पर उसको, उस पर अपनी जो भी काम रचनात्मक लेख वगैरह लिखना वो करूँगा। लेकिन आपको कहीं भी किसी जगह पर किसी संस्था में इन पत्र पत्रिकाओं की पुरानी प्रतियाँ मिलती है तो कृपया उसको संग्रहित करेंगे और उसमें जो कार्य कर सकते हैं, क्योंकि उन पत्र पत्रिकाओं में कौन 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 विद्वान थे जिन्होंने लेख लिखे और उस समय क्या क्या स्थितियाँ वहाँ की थी। जैसे पटना डिस्ट्रिक्ट से अगर पत्रिका विद्यार्थी या विद्योदय मान लीजिए निकलती है तो उसमें क्या लिखा गया, किन विद्वानों ने संदर्भ दिया, वो ज़रूर आप देखेंगे, आपके रिसर्च के लिए आपको सहायक होगा। तो इस पर प्रकार से हमने बात की विद्यार्थी पत्रिका की। अब आइए 1875 में तीन पत्रिकाएँ प्रमुख रूप से हमारे सामने इतिहास में हमको मिलती है। एक पत्रिका का नाम है षडदर्शन चिंतनिका, गंभीर पत्रिका, क्योंकि हमारे यहाँ सिक्स सिस्टम ऑफ़ फिलोसॉफी की बात कही जाती है। षडदर्शन, द्वैत, अद्वैत, विशिष्टाद्वैत, इस प्रकार के जो हमारे दर्शन है छह, तो वो षडदर्शन को लेकर उनमें क्या-क्या चिंतन, आधुनिक चिंतन, प्राचीन चिंतन है, उसके लेख इसमें प्रकाशित अन्य लेखों के साथ हुए हैं। प्रयाग धर्म प्रकाश, प्रयाग कहते हैं इलाहाबाद को, तीर्थराज प्रयाग को, और याग माने यज्ञ होता है, वहाँ बहुत बड़ा यज्ञ हुआ है, इसलिए उसका इलाहाबाद का नाम तीर्थराज प्रयाग भी कहा जाता है, जहाँ कुंभ का मेला लगता है, आप सब जानते हैं। प्रयाग धर्म प्रकाश नाम की पत्रिका आरंभ हुई। षड धर्मामृत वर्षिणी, again six system of philosophy कहिए या षड धर्म है, तो छह हमारे जो सेक्ट कहिए, पंथ कहिए, संप्रदाय कहिए, उनका जो अमृत वर्षिणी, जो सार तत्व है, चिंतन है, उसकी बात कहने वाली पत्रिका त्रयस्य प्रकाशनम आरब्धम इति इतिहास विद्भिः स्वीक्रियते। जो इतिहास को जानते हैं, Sanskrit पत्रकारिता के इतिहास को, उनका ये कहना है कि 1875 में षडदर्शन चिंतनिका, प्रयाग धर्म प्रकाश और षड धर्मामृत वर्षिणी नाम की तीन पत्रिकाएँ आरंभ हुई, मासिक पत्रिकाएँ थी। इसी तरह से अठारह सौ उन्यासी, 1879 में कामधेनु पत्रिका का नाम है, कामधेनु Sanskrit पत्रिका प्रकाशित की गई। कहां से और किस तरह से इसका विवरण मेरे पास नहीं है, लेकिन और रिसर्च करने वाले लोग इस पत्रिका के बारे में विशेष प्रकाश डाल सकते हैं। इसके बाद 1881 में एक बार फिर विद्यार्थी नाम से दामोदर शास्त्री जी की बात मैंने आपको कही है, संपादकत्वे प्रकाश्यमाना मासिकी Sanskrit पत्रिका पाक्षिक Sanskrit पत्रिका रूपेण उदयपुरात प्रकाशयितुम आरब्धा। हुआ क्या कि विद्यार्थी पहले प्रकाशित की गई, लेकिन बाद में उसको मासिक से पाक्षिक बना दिया, फोर्टनाइटली कर दिया, और उसको उदयपुर से, जैसे एक पत्रिका का हेड ऑफिस बदल जाता है, उस समय में 1881 में इसको उदयपुर ले आए और मासिक को पाक्षिक बनाकर ये विद्यार्थी पत्रिका चलती रही।
जी।
1882 में, 1882 में काव्य नाटकादर्श नामनी Sanskrit पत्रिका आरब्धा। काव्य पोइटिक्स और नाटक ड्रामेटिक्स, उसको लेकर काव्य और नाटक के Sanskrit में Sanskrit का काव्य, काव्य ग्रंथ और साहित्य दर्पण और दूसरे जितने भी मतलब मम्मट वगैरह आचार्य हैं उनके ग्रंथ और नाटक, तो आप जानते हैं Sanskrit के नाटक इतने सारे हैं, उनमें उन पर विशेष व्याख्या चिंतन को लेकर इस पत्रिका में आ, लेख सब मिलते हैं और ये 1882 में शुरू की गई है। यस्याम काव्य नाटक आदर्श इति पत्रिकायाम काव्यानाम विशेषेण नाटकानाम च प्रकाशनम, नए नए नाटक जो लिखे जाते थे, क्योंकि कई सारे लोग कहते हैं Sanskrit में तो लिखा ही नहीं जाता, Sanskrit में तो नया साहित्य ही नहीं है, लेकिन 1881 की हम बात करें तो विद्यार्थी नाम की पत्रिका और काव्य नाटक आदर्श नाम की पत्र पत्रिकाओं में ये नए नाटक लिखे गए, काव्य लिखे गए और उनका प्रकाशन हुआ है। अब आइए आगे चलते हैं। अठारह सौ तिरासी, 1883 में आर्य नाम की पत्रिका और धर्मोपदेश दूसरी पत्रिका इत्यपरम Sanskrit पत्रिका द्वयं प्रकाशयितुम आरभत। आर्य और धर्मोपदेश, मैं यहां इस बात के लिए विशेष रूप से कहना चाहूंगा, स्वामी दयानंद सरस्वती जी, महर्षि दयानंद जी, उनका Sanskrit के प्रचार में और सांस्कृतिक पुनर्जागरण में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। वैसे उनके जो अनुयायी है महर्षि दयानंद को, हम भी उनके अनुयायी हैं, लेकिन एकदम दीक्षित रूप में जो आर्य समाजी लोग हैं वो वेद और Sanskrit को लेकर भावनात्मक रूप से बहुत आग्रह के साथ प्रचार करते हैं। और आज भी कई पत्रिकाएं हिंदी Sanskrit को मिलाकर आर्य समाज के जो विभिन्न संगठन शाखाएं हैं वो प्रकाशित करती है। आर्य धर्मोपदेश, ये दो पत्रिकाएं अठारह सौ तिरासी में शुरू हुई थी।
अठारह में, 1885 में ब्रह्म विद्या नाम की एक Sanskrit पत्रिका शुरू हुई। ब्रह्म विद्या वेदांत की पत्रिका, जैसे रामकृष्ण मिशन अपने जो एक पूरा आमनाय है, एक पूरा विचार परंपरा है, स्वामी विवेकानंद जी और श्री रामकृष्ण ठाकुर जी और उनके जो शिष्य परंपराएं हैं, और पूरे विश्व में आजकल तो उनकी शाखाएं हैं और मिशन है, उनकी बहुत सारी पत्रिकाएं जो अंग्रेजी में भी छपती, बंगला में और दैशिक जो क्षेत्रीय भाषा में छपती, लेकिन Sanskrit साथ है ही है, कम या ज्यादा या उपादान के रूप में या आधार रूप में, संदर्भ रूप में वेदांत को लेकर स्वामी विवेकानंद जी ने शिकागो में जो अपना पहला भाषण दिया था, और आज भी वेदांत का जितना प्रचार रामकृष्ण मठ मठों द्वारा होता है, दैनिक व्याख्यान, साप्ताहिक व्याख्यानों के द्वारा, तो ये ब्रह्म विद्या मासिक पत्रिका आरंभ हुई, जिसमें भारतीय अद्वैत वेदांत और षड दर्शन की बात हुई। आइए अब एक विशेष बात करते हैं, पुण्य नाम स्मरण करते हैं पंडित अंबिका दत्त व्यास। उन्नति जी, मैं आपको कहना चाहूंगा, Sanskrit में एक शतावधान परंपरा है। शतावधान परंपरा बोलते हैं कि विद्वान बैठते हैं और साथ में कई और विद्वान बैठ जाए, वो एक एक प्रश्न पूछेंगे और वो सौ प्रश्न पूछेंगे, फिर ये Sanskrit के विद्वान उनका एक एक करके उत्तर देते हैं। शत अवधान, हंड्रेड कंसंट्रेशन, माने हम जैसे हमारी एक सामान्य मनुष्य है, उनकी जो स्मृति है, मेमोरी है, वो कितनी स्ट्रांग है, कितनी ज्यादा मेधा वाली है, मतलब उसमें क्षमता है, वो अलग-अलग उसमें डिफर करता है।
हंड्रेड क्वेश्चन
लेकिन जो विद्वान होता है शतावधानी, वो सौ प्रश्न सुन के एक एक प्रश्न का उत्तर देता जाता है।
उत्तर दे सकता है।
आज भी आंध्र प्रदेश में हैदराबाद में ना, डॉक्टर नागफणी शर्मा करके शतावधानी हैं, जिन्होंने गत वर्ष यहाँ नवंबर में दिल्ली में कार्यक्रम किया था, हैदराबाद हाउस में, आंध्र भवन में, और उन्होंने सात दिन कार्यक्रम दिया था और विद्वान प्रश्न पूछते थे, उनका उत्तर देते थे, और वो गा के देते हैं, संगीत के बहुत बड़े विद्वान हैं। तो पंडित अंबिका दत्त व्यास उनको सहस्रावधानी कहा जाता था। और उन्होंने एक उपन्यास लिखा है शिवराज विजयम, जो आजकल हमारी जो पाठ्य पुस्तकें हैं दसवीं की, नौवीं की या पूर्व मध्यमा, उत्तर मध्यमा जो पारंपरिक Sanskrit अध्ययन किया जाता है, उसमें वो टेक्स्ट बुक के रूप में है पाठ्यक्रम में। और शिवराज विजय में शिवाजी की, छत्रपति शिवाजी की कथा है, और इतने सरल और एक इंटरेस्टिंग रमणीय पद्धति से उन्होंने अंबिका दत्त व्यास जी ने उसको लिखा है। कुछ काल्पनिक पात्र दिए हैं और ऐतिहासिक तो औरंगजेब है, शिवाजी है और बाकी चरित्र तो है ही है, उसको ताना बाना ऐसा उन्होंने गुथा है कि Sanskrit का आधुनिक उपन्यास के रूप में शिवराज विजय को माना जाता है। और पंडित अंबिका दत्त व्यास जी ने उसको लिखा है और उसको प्रकाशित वो पहले पत्रिका में करते रहे और उसके बाद ग्रंथ रूप में वो हमारे सामने है। तो अठारह सौ सतासी में 1887 में पंडित अंबिका दत्त व्यास जी ने प्रयास किया कि Sanskrit शिक्षा पद्धति, जो Sanskrit पढ़ने पढ़ाने की जो परंपरा थी, प्रक्रिया थी, उसको रिवाइव भी किया जाए, ज़्यादा समयानुकूल, प्रासंगिक बनाया जाए और सब लोग Sanskrit में आए। ऐसा नहीं कि ब्राह्मण ही पढ़े या ऐसा नहीं कि जो एकदम जिनके पास कोई साधन नहीं है या कर्मकांडी विद्वान है या पुजारी है उनका बच्चा ही पढ़े। उन्होंने कहा Sanskrit सबके लिए है। तो शिक्षा पद्धति में एक रिफॉर्मेशन के लिए, परिष्कार के लिए उन्होंने एक संस्था बनाई। उस संस्था का नाम रखा बिहार Sanskrit संजीवन समाज। बिहार के थे, बिहार Sanskrit संजीवन समाज नाम की एक संस्था बनाई और उसी समय अठारह सौ सतासी में ही Sanskrit बांग्ला भाषयोः मिश्रितम द्वैभाषिकम इत्याख्यम पत्रम, उन्होंने एक पत्रिका निकाली जिसका नाम ही रखा द्वैभाषिक, द्विभाषा, दो भाषा में, यानी कि Sanskrit भी है साथ में बंगला भी है, Sanskrit है साथ में हिंदी है, Sanskrit है साथ में मैथिली है, Sanskrit साथ में उर्दू, Sanskrit साथ में अंग्रेजी, दो दो भाषा में पत्रिका का उन्होंने द्वैभाषिक एक पत्र शुरू किया।
द्वैभाषी।
यस्मिन, जिसमें आधुनिक काव्यानाम महत्वाधायी, उसमें एक कॉलम था, स्तंभ था जिसका नाम था आधुनिक काव्य। जो मॉडर्न Sanskrit राइटर थे उनकी जो भी रचना थी उसमें वो प्रकाशित करते थे और उसमें ही उनका शिवराज विजय का प्रकाशन, वो मैं बात आपको आगे कहूंगा। इस बीच में कुछ और पत्रिकाएं भी शुरू हुई जिनके नाम है विद्या मार्तंड, ग्रंथमाला, आर्य सिद्धांत, ये मासिक पत्रिकाएं हैं। ये तीनों पत्रिकाएं 1888 में, 1888 में शुरू हुई और 1889, 1889 में उषा नाम की एक पत्रिका शुरू हुई और अठारह सौ इक्यानवे में एक नवति उत्तर अष्टादश शततमे वर्षे मानव धर्म प्रकाश इस नाम की पत्रिका शुरू हुई। मानव धर्म प्रकाश की बात आई तो मैं याद करूं हमारे भारत के पूर्व प्रधानमंत्री, दो बार प्रधानमंत्री रहे गुलजारीलाल नंदा जी। गुलजारीलाल नंदा जी की पत्रिका थी मानव धर्म करके। यहां दिल्ली में कनॉट प्लेस में कॉफी हाउस बहुत पहले था, उसके पास में उनका ऑफिस था। वो कॉफी हाउस अब तो पालिका बाजार बन गया है, तो वो अब रामकृष्ण मिशन मार्ग पर आ गया है वो ऑफिस। और मानव धर्म, अब तो पत्रिका चल रही है कि नहीं मुझे नहीं पता है, लेकिन वर्षों पूर्व मुझे अपने कुछ लेख उसमें प्रकाशित करने का अवसर मिला, क्योंकि मैं उनकी जो कुरुक्षेत्र में उन्होंने ब्रह्म सरोवर बनाया हुआ है, जिसके इंचार्ज और प्रेरक गुलजारीलाल नंदा जी रहे हैं।
उन्होंने मानव धर्म प्रकाश में किस तरह से भारतीय चिंतन की महिमा और सर्वधर्म समभाव की बात लेकर लेख प्रकाशित करते थे और उसमें रिसर्च असिस्टेंट के रूप में दो वर्ष मैंने काम किया है, तो मुझे वो सौभाग्य मिला है। तो मानव धर्म प्रकाश अठारह सौ इक्यानवे में प्रकाशित हुई और अठारह सौ तिरानवे में Sanskrit चंद्रिका इति, Sanskrit चंद्रिका नाम की एक पत्रिका और मानव धर्म प्रकाश, ये दो पत्रिका आरंभ हुई। अब हम बात करते हैं पुनः पंडित अंबिका दत्त व्यास जी की। पंडित अंबिका दत्त व्यासेन लिखितः शिवराज विजयः इति प्रथमः संस्कृतोपन्यासः, Sanskrit का पहला उपन्यास। अब जो सामान्य हमारे जितने श्रोता दर्शक वो कहेंगे क्या पहला उपन्यास उपन्यास Sanskrit में नहीं था? बिल्कुल था। कादंबरी, दशकुमार चरित और कथासरित सागर, ये महा उपन्यास के रूप में Sanskrit में है, गद्य के रूप में। Sanskrit में पद्य साहित्य बहुत है, क्योंकि Sanskrit भाषा का स्वरूप ऐसा गणितात्मक होने से पद्य में लिखने में आसानी होती है, जिनको अभ्यास है उनको। लेकिन गद्य साहित्य, इसलिए Sanskrit में कहा जाता है गद्यम कवीनाम निकषम वदंती। जो गद्य है वो लेखक का निकष है, निकष माने उसका, उसकी परीक्षा है। अगर कोई प्रोज लिखता है, Sanskrit का गद्य लिखता है और अच्छा गद्य लिखता है तो उसकी प्रतिभा का वो मानक माना जाता है। काव्य करना तो आसान है ऐसा कहा जाता है, लेकिन गद्यम कवीनाम निकषम वदंती ऐसा कहा जाता है। लेकिन ये जो प्राचीन परंपरा थी, कादंबरी, दशकुमार चरित और इस तरह से कथा सरित सागर और जितने भी मतलब हमारे ग्रंथ हैं, पंडित अंबिका दत्त व्यास जी ने आधुनिक स्वरूप में आधुनिक गद्य, Sanskrit गद्य को प्रतिष्ठापित किया और उन्होंने अठारह सौ तिरानवे में त्रिनवति उत्तर अष्टादश शततमे वर्षे प्रकाशिता, इसको अठारह सौ तिरानवे में शिवराज विजय को प्रकाशित किया। अस्य उपन्यासस्य प्रकाशनेन सहैव, इस शिवराज विजय उपन्यास के प्रकाशन के साथ ही Sanskrit वांग्मय, Sanskrit साहित्य में कथा साहित्य लेखन परंपरा पुनरुज्जीविता। पहले थी लेकिन लुप्त हो गई थी या कम हो गई थी, लाइमलाइट में नहीं थी, वो परंपरा कहानियों की और साहित्य लेखन की परंपरा पुनरुज्जीवित हुई और इसका यश पंडित अंबिका दत्त व्यास जी को जाता है। आइए आगे चलते हैं। अठारह सौ पचानवे में कवि ही इस नाम की मासिक Sanskrit पत्रिका आरंभ था। कवि पत्रिका का नाम था जिसमें नए नए कवि अपनी कविताएं और रचनाएं प्रकाशित करते थे। अस्मिन्नेव वर्षे, इसी साल में अठारह सौ पचानवे में ही प्रयाग पत्रिका, आर्यावर्त वारिधि, श्री वेंकटेश्वर Sanskrit पत्रिका, ये तीन पत्रिका इति Sanskrit पत्रिकात्रयस्य प्रकाशनम आरब्धम अठारह सौ पचानवे में ये तीन और पत्रिकाएं आरंभ हुई। अब आइए षण्णवत्युत्तर अष्टादश शततमे वर्षे मातृभक्ति विषयिण्यां काव्य निबंध लेखन स्पर्धायाम अप्पा शास्त्री राशि वडेकरः Sanskrit चंद्रिका इति Sanskrit पत्रिकया श्रेष्ठ लेखकत्वेन प्रथम पुरस्कार प्रदान पुरस्सरं सभाजितः। अस्मिन्नेव वर्षे सहृदया इति Sanskrit पत्रिका आरब्धा। एक विशेष संदर्भ मैं दे रहा हूं क्योंकि Sanskrit पत्रकारिता के इतिहास में जो एक आदरणीय नाम है वो है अप्पा शास्त्री राशि वड़ेकर जी, और ये उनका चित्र है जो शारदा पत्रिका में संपादक हमारे वसंत अनंत गाडगिल साहब ने प्रकाशित किया है, जिसमें Sanskrit पत्रिका नाम की मेरी पुस्तक भी विशेषांक के रूप में छपी है। श्री अप्पा शास्त्री राशि वडेकर जी, इन्होंने आधुनिक Sanskrit पत्रकारिता के विकास के लिए बहुत कार्य किया है। उन्होंने अठारह सौ छियानवे में एक लेख लिखा, एक स्पर्धा थी, निबंध राइटिंग की कंपटीशन था, ऐसे राइटिंग का, तो मातृभक्ति ये टॉपिक था, मातृभक्ति के रूप में। उसमें उन्होंने काव्य निबंध लेखन, ये काव्य करना या निबंध लिखना, उसकी स्पर्धा में अप्पा रा, शास्त्री राशि वडेकर जी युवा होंगे, उन्होंने लेख लिखा और वो लेख Sanskrit चंद्रिका इस मासिक पत्रिका में छपा और इस पत्रिका ने उनको श्रेष्ठ लेखक का पुरस्कार दिया राशि वडेकर साहब को, और उसका संदर्भ उस पत्रिका में हमको मिलता है। और इसी वर्ष अठारह सौ छियानवे में एक और पत्रिका शुरू हुई जिसका नाम सहृदया था। सहृदया ये Sanskrit पत्रिका आरंभ हुई। आप कुछ पूछना चाहते हैं? अच्छा, अठारह सौ सतानवे की दो वर्ष, एक वर्ष बाद फिर हम बात करते हैं तो काव्य कादम्बिनी, Sanskrit ग्रंथमाला, काव्यमाला, काव्यकल्पद्रुमः, भारतोपदेशकः, काव्य कादम्बिनी, Sanskrit ग्रंथमाला, काव्यमाला, काव्यकल्पद्रुमः, भारतोपदेशकः इति Sanskrit पत्रिका पंचकस्य प्रकाशनम् आरब्धम्। ये पांच पत्रिकाएं अठारह सौ सतानवे में, यानी आज से सवा सौ साल पहले ये पांचों पत्रिकाएं आरंभ हुई। अभी ये चल रही है कि नहीं चल रही है, इसको हम इसके लिए एक रिसर्च करना होगा, पूरा सर्वे करना होगा कि कुछ पत्रिकाएं रुक रुक के कुछ समय रुक जाती हैं, फिर छपने लगती है, क्योंकि परिवार पूरा, जैसे मैं सुधर्मा का नाम लूं या Sanskrit संभाषण संदेश का नाम लूं, Sanskrit संभाषण संदेश बेंगलुरु से Sanskrit भारती की पत्रिका है, मुखपत्रिका, मासिक पत्रिका, वो चल रही है और उसका सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा है। आधुनिक पत्रिका है, सरल भाषा है, सब लोग पढ़ते हैं। सुधर्मा अखबार जिसको अयंगार साहब ने शुरू किया मैसूरू से, दैनिक पत्र है और आ, उसको 45 साल हो गए, छियालीसवां साल चल रहा है। कुछ समय तक अयंगार साहब जब दिवंगत हुए तो रुक गई थी, लेकिन उनका बेटे, उनके संपत कुमार जी और उनकी पुत्रवधु जयलक्ष्मी जी, वो दोनों मिलके उसको आज भी चला रहे हैं। ऑनलाइन भी है सुधर्मा डेली Sanskrit न्यूज़पेपर के नाम से, और हार्ड कॉपी भी वो डिस्ट्रीब्यूट मतलब बाय पोस्ट जाती है। राष्ट्रीय Sanskrit संस्थान की एक योजना है जिसमें विभिन्न पत्र पत्रिकाओं को आंशिक वित्तीय अनुदान राष्ट्रीय Sanskrit संस्थान देता है और उनसे इन पत्रिकाओं का कुछ ना कुछ मतलब मदद होती है और वो चलती है। लेकिन बीच बीच में रुक जाती है, फिर चलती है। ऐसा इसलिए कि Sanskrit पढ़ने वाले ग्राहक, लेखक और विज्ञापनदाता बढ़ेंगे तो इन पत्र पत्रिकाओं का जीवन ज्यादा वेगवान, गतिवान और ज्यादा प्रसारित होगा। आइए आगे चलते हैं। 1899 में, यानी कि 19वीं शती का समापन हो रहा है, उस समय में अनंताचार्य Sanskrit के विद्वान, उन्होंने शास्त्र मुक्तावली इति Sanskrit पत्रिका प्रकाशितुम आरंभ। होता क्या है, हम सब इस बात का अनुभव करेंगे कि कोई अपने विषय में इतना विद्वान होता है, उस भाषा के प्रति इतना समर्पित होता है, तो उसके मन में एक संकल्प होता है कि मैं, मेरे जो विचार है और मेरी जो रचना धर्मिता है उसको मैं प्रकाशित करूं। तो Sanskrit का विद्वान जिस जगह पे है, वो भारत के किसी राज्य में है, किसी क्षेत्र महानगर में है, तो वहां से अपनी ये पत्रिका आरंभ करते हैं। उनको सहायता मिलती है, वो पत्रिका के पाठक और बाकी ग्राहक बढ़ते हैं और पत्रिका चलती रहती है। विशेष रूप से संस्थाएं, विश्वविद्यालय, Sanskrit विभाग और सरकार की ओर से, राज्य सरकारों की ओर से जो पत्रिकाएं होती है वो चिरंजीवी होती है। लेकिन ऐसे जैसे अनंताचार्य जी जैसे विद्वान हैं, उन्होंने शास्त्र मुक्तावली नाम की पत्रिका 1899 में आरंभ की, जिसमें गंभीर लेख, रिसर्च, अनुसंधान के लेख शास्त्र के बारे में, विभिन्न शास्त्रों के बारे में छपते रहे हैं। और 1899 में ही विद्वत कला साहित्य रत्नावली इति Sanskrit पत्रिका द्वयं प्रकाशितम। दो और पत्रिकाएं 1899 में प्रकाशित होना आरंभ हुई। एक पत्रिका का नाम है विद्वत कला और दूसरी पत्रिका का नाम है साहित्य रत्नावली। अब 1900 यानी कि 19वीं शताब्दी पूरी हो रही है और 20वीं शताब्दी आरंभ हो रही है। तब देव गोष्ठी विद्यार्थी चिंतामणि इति Sanskrit पत्रिके प्राकाश्यमागते। 1900 में दो पत्रिकाएं आरंभ हुई, देवगोष्ठी और विद्यार्थी चिंतामणि नाम की। और इसी वर्ष में 1900 में ही मंजू भाषिणी इति प्रथमायाः Sanskrit साप्ताहिक्याः प्रकाशनम आरब्धम। जैसे कि मैंने अभी बात मासिक पत्रिकाओं की की थी, तो मासिक पत्रिका थोड़ा नियंत्रण के साथ किया जा सकता था, प्रबंधन के साथ बात हो सकती थी। साप्ताहिक पत्र जैसे Sanskrit भवितव्यम अभी चल रहा है, नागपुर से प्रकाशित होता, श्रीधर भास्कर वर्णिकार साहब ने शुरू किया और डॉक्टर चंद्रगुप्त वर्णिकर साहब उसके प्रबंध निदेशक, लीना रस्तोगी जी उसके संपादक हैं। तो साप्ताहिक और कई पत्रिकाएं हैं जो साप्ताहिक है, मैं सबके नाम नहीं ले रहा हूं, लेकिन साप्ताहिक पत्रिका तब 1900 में मंजू भाषिणी नाम से शुरू हुई और काफी चली। अब आइए 1901, यानी जो ये हम इतिहास देख रहे हैं, प्रतिवर्ष कोई ना कोई पत्रिका एक या एक से अधिक प्रकाशित होती रही है। एकोत्तर ऊनविंश शततमे वर्षे 1901 में भारत धर्म ग्रंथ प्रदर्शनी श्री काशी इति Sanskrit पत्रिका त्रयस्य प्रकाशनम आरब्धम। तीन पत्रिकाएं शुरू हुई है 20वीं शताब्दी के प्रथम वर्ष में, भारत धर्म, ग्रंथ प्रदर्शनी और श्री काशी। अस्मिन्नेव वर्षे Sanskrit पत्रकारः श्रीनिवास शास्त्री प्राणान अत्यजत। अब मैं यहां आपको एक Sanskrit पत्रकार जिनका नाम है श्रीनिवास शास्त्री, वो 1901 में ब्रह्मलीन हो गए, उनका देहावसान हो गया। इस तरह से किन किन Sanskrit पत्रकारों का जीवन चलता रहा और कब उनका देहावसान हुआ वो मैं आपको बताऊंगा। 2002 में द्युत्तर ऊनविंश शततमे वर्षे रसिक रंजिनी इत्याख्या Sanskrit पत्रिका आरब्धा। 1902 में रसिक रंजिनी एक पत्रिका शुरू हुई, नाम से ही है कि साहित्यिक पत्रिका थी जिसमें मनोरंजन, सूचना और जागृति, पठन पाठन के बारे में बात और लेख कही जाती रही है। और 1902 में ही अस्मिन्नेव वर्षे विद्यार्थी चिंतामणि इति Sanskrit पत्रिकायाः साप्ताहिकं प्रकाशनम् आरब्धम्। उन्नति आपको मैं बताना चाहूंगा कि विद्यार्थी चिंतामणि पहले मासिक पत्रिका थी, जैसे हमने विद्यार्थी की बात की तो विद्यार्थी चिंतामणि मासिक होने के बाद 1902 में उसको साप्ताहिक बना दिया गया, यानी कि उसकी पठनीयता, लोगों में उसकी लोकप्रियता विशेष होगी, तो वो मासिक से उसको साप्ताहिक माने महीने में 4 बार उसका प्रकाशन, रुचि की बढ़ गई और लोगों को ज्यादा से ज्यादा लगा कि इसमें हमें लाभ हो रहा है।
बढ़ गई, रुचि बढ़ गई लोगों की, लाभ हो रहा है।
पठनीयता जब रीडेबिलिटी बढ़ती है पत्रिका की, अखबार की, तो उसका सर्कुलेशन बढ़ता है।
जी।
तो विद्यार्थी चिंतामणि दो हजार उन्नीस सौ दो में इसका साप्ताहिक इसको बना दिया गया। अब आइए 1903 त्रित्तर ऊनविंश शततमे वर्षे भवानी प्रसाद शर्मा, ये विद्वान का नाम है, पत्रकार, Sanskrit पत्रकार भवानी प्रसाद शर्मा, उन्होंने काशी से, बनारस से सूक्ति सुधा इत्यस्याः मासिक Sanskrit Sanskrit पत्रिकायाः प्रकाशनम आरब्धम। सूक्ति, गुड सेइंग जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं, Sanskrit में सूक्तियों का बड़ा महत्व है, सुभाषित का बहुत महत्व है, अवसर आने पर उस पर भी कुछ व्याख्यान होगा। तो सूक्ति सुधा करके उन्होंने काशी से 1903 में मासिक पत्रिका आरंभ की श्री भवानी प्रसाद शर्मा जी ने।
और 1903 में ही वैष्णव संदर्भ इति Sanskrit पत्रिका प्रकाशिता। वैष्णव संदर्भ, यहाँ मैं ये टिप्पणी अपनी करना चाहूँगा। हमारे यहाँ विभिन्न संप्रदाय है। शाक्त माने शक्ति की उपासना करने वाले, शैव माने शिव की उपासना करने वाले, वैष्णव विष्णु को, नारायण को मानने वाले, गाणपत्य गणेश को मानने वाले, कौमार माने कुमार सुब्रमण्यम जिनको हम कहते हैं, कार्तिकेय को मानने वाले। यानी पूरा भारत इतना विविधता से भरा हुआ है, भेद नहीं है। उपासना का माध्यम अलग अलग हो सकता है। कोई शक्ति को मानता, कोई शिव को मानता, कोई विष्णु को मानता है, कोई गणपति को मानता है, कोई कुमार कार्तिकेय को मानता है। इस बात को लेकर हमारे Sanskrit के विद्वान और उनको गंधर्वराज कहा जाता है पुष्पदंताचार्य, उन्होंने शिव महिम्न लिखा है। और शिव महिम्न में वो कहते हैं, त्रयी सांख्यम योग पशुपति मतम वैष्णवमिति प्रभिन्ने प्रस्थाने परमिदमदः पथ्यमिति च। मैं इसको बताता हूं उन्नति आपको कि समुद्र में जाकर मिलने वाली तमाम नदियाँ निकलती कहाँ से? पर्वत से, पहाड़ से। हिमालय हो, विंध्य हो, कोई भी पहाड़ हो, वहाँ से निकलती है। और उनका रास्ता सीधा हो या टेढ़ा मेढ़ा हो, अंततः उनका गंतव्य, उनका लक्ष्य समुद्र होता है। पुष्पराज, गंधर्वराज पुष्पदंताचार्य कहते हैं कि त्रयी माने तीनों वेद को त्रयी बोलते हैं, ऋक यजु साम। सांख्य, सांख्य दर्शन है जिसमें प्रकृति और पुरुष और 24 तत्वों को माना जाता है।
जी।
त्रयी सांख्य योग, पतंजलि योग तो आप जानते ही है, योग चित्त वृत्ति निरोध, जिसको पतंजलि ऋषि हुए हैं, उन्होंने योग की बात कही है। त्रयी सांख्यम योग पशुपति, पशुपति शिव, पशुपति वैष्णव माने विष्णु इति, ये उन्होंने एक संदर्भ दे दिया कि ये अलग अलग विचारधाराएँ हैं।
शिव।
त्रयी सांख्यम योग पशुपति मतम वैष्णव प्रभिन्ने प्रस्थाने परम इदह परम अदह इति। इदम माने ये, अदह माने वो। कोई कहता है ये, कोई कहता है ये। प्रभिन्ने माने अलग अलग, प्रस्थान माने फिलोसॉफी, सिद्धांत। प्रभिन्ने प्रस्थाने परमिदमदः पथ्यमिति च। पथ्यम माने एक रास्ता, एक मार्ग। कोई ये मानता, कोई वो मानता है। रुचि नाम क्यों ऐसा होता है? पुष्पदंताचार्य कहते हैं रुचि नाम वैचित्र्यात। रुचि अलग अलग लोगों की है। कोई साकार में मानता, कोई निराकार में मानता है, कोई रूप सजाता है, कोई बिल्कुल जैसे कबीर कहते हैं निर्गुण के गुण गाऊं मैं तो निर्गुण के गुण गाऊं, निर्गुण है वो, फिर भी वो कहते मैं उनके गुण गाता हूं।
जी।
तो ये उपासना पद्धतियाँ, विचारों की जो बात है, उसमें रुचि की जो विचित्रता है, अलग अलग डिफरेंट हमारी लाइकिंग्स है, डिसलाइकिंग्स है, इसकी वजह से है। पुष्पदंता रुचि नाम वैचित्र्यात रिजु कुटिल नाना पथजुषाम। रिजु माने सीधा, कुटिल माने टेढ़ा।
हम्म सीधा या टेढ़ा मेढ़ा।
जैसे नदी कोई सीधी चली गई है, कोई अलग अलग रास्तों से गई है। हे ईश्वर, सबका लक्ष्य तो एक तुम ही हो, तुम्हारे पास सबको पहुंचना है परमात्मा। कोई टेढ़े रास्ते से जाता, कोई सीधे रास्ते से जाता है। नृणाम एको गम्य त्वमसि, तुम माने तुम हो, नृणाम माने इंसानों के लिए, मनुष्यों के लिए, एक गम्य, तुम ही टारगेट, तुम ही लक्ष्य, तुम ही प्राप्तव्य हो। लेकिन पयसाम अरणव, पयसाम माने नदियों को, अरणव माने समुद्र, नृणाम एको गम्य त्वमसि पयसाम अर्णव, तुम एक ही हो जिसको प्राप्त करना है। कोई साकार की उपासना करके तुम तक पहुंचता है, कोई निराकार की उपासना करता है, कोई तीर्थाटन करता है, कोई ज्ञान मार्ग पर चलता है, कोई उपासना मार्ग पर चलता है, कोई भक्ति मार्ग, इसमें कोई भेद नहीं है। गोस्वामी तुलसीदास जी रामचरित मानस में कहते हैं कि ज्ञान और कर्म में कोई भेद नहीं है, केवल राम नाम अवलंबन एको, ऐसा करके वो कहते हैं।
जी।
केवल मेरे लिए, तुलसीदास जी कहते हैं गोस्वामी जी, मेरे लिए तो राम नाम ही है जो परम मेरा अवलंबन है। बाकी ज्ञान में, भक्ति में, वैराग्य में, उपासना में कोई भेद नहीं है। मार्ग एक ही है, लक्ष्य मार्ग अलग-अलग हो सकते हैं, लक्ष्य हम सब लोगों का एक ही है। तो इसी तरह से वैष्णव संदर्भ जो पत्रिका, मासिक पत्रिका 1903 में आरंभ हुई, उसमें वैष्णव संप्रदाय के संदर्भ थे। और वैष्णव संदर्भ अगर मैं बात कहूं तो वल्लभाचार्य जी की मैं बात करूंगा, जिन्होंने विशिष्टाद्वैत की बात मतलब की है, और, और कई हमारे वैष्णव आचार्य हुए हैं, उन्होंने जो जो बातें कही वो वैष्णव संदर्भ पत्रिका में प्रकाशित की गई है। 1904 चतुरधिक ऊनविंश शततमे वर्षे रामावतार शर्मणः, विद्वान का नाम है रामावतार शर्मा, और विधु शेखर भट्टाचार्य, ये हमारे Sanskrit के बंगाली विद्वान थे, उन्होंने मिलकर संयुक्त संपादकत्वे मित्र गोष्ठी मासिकी Sanskrit पत्रिका प्रकाशिता। काशी से, बनारस से मित्र गोष्ठी नाम की एक मासिक पत्रिका 1904 में रामावतार शर्मा जी और विधुशेखर भट्टाचार्य जी के संयुक्त संपादकत्व में आरंभ हुई। उसके बाद आप देखिए लगातार 1905 पंचोत्तर ऊनविंश शततमे वर्षे मिथिला, मिथिलामोदः, आमोद माने प्रसन्नता, खुशी, मिथिला तो आप जानते ही है, और विशिष्टाद्वैतिनी, विशिष्ट अद्वैत से विशिष्टाद्वैतिनी स्त्रीलिंग में पत्रिका होने से, और विद्वत गोष्ठी जैसे मित्र गोष्ठी थी, 1905 में ये तीन पत्रिकाएं आरंभ हुई, मिथिलामोदः, विशिष्टाद्वैतिनी, विद्वत गोष्ठी इति Sanskrit पत्रिकात्रयं प्रकाशितम्।
1906 में सुनृतवादिनी इति साप्ताहिकी Sanskrit पत्रिका काशीतः प्राकाश्यमागता। अभी तक मासिक पत्रिका की मैं जैसे बात कर रहा था, दो साप्ताहिक पत्रिकाओं की बात की, तो सुनृतवादिनी, अच्छा बोलने वाली, प्रिय बोलने वाली, प्रिय समाचार देने वाली पत्रिका, वो साप्ताहिक पत्रिका के रूप में काशी से 1906 में आरंभ हुई। Sanskrit पत्रकारिता के इतिहास में सुनृतवादिनी पत्रिका का महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है, क्योंकि इसमें विद्वानों का और युवा Sanskrit विद्वानों के लेख भी प्राप्त होते हैं। इसी वर्ष यानी 1906 में केरल ग्रंथमाला, सद्धर्म, प्रकटन पत्रिका, वीरशैव प्रभाकर, बाल मनोरमा, विद्यावती, वीरशैव मत प्रकाश, विश्वश्रुत, विद्वन मनोरंजनी इत्यादयः Sanskrit पत्रिकाः प्रकाशिता। देखिए, केरल ग्रंथमाला एक, सद्धर्म दो, प्रकटन पत्रिका तीन, वीरशैव प्रभाकर चार, बाल मनोरमा पांच, विद्यावती छह, वीरशैव मत प्रकाश सात, विश्वश्रुत आठ, विद्वन मनोरंजनी, रंजिनी होना चाहिए, मिसप्रिंट है, इत्यादयः Sanskrit पत्रिकाः प्रकाशिता। नौ पत्रिकाएं 1906 में आरंभ हुई। इसमें वीरशैव प्रभाकर और वीरशैव मत प्रकाश, ये दो पत्रिकाओं के बारे में मैं ये टिप्पणी देना चाहूंगा कि शैव में, शैव जो मत है, शिव को मानने वाले जो अनुयायी है, उपासक है, तो उसके भी भेद है। जैसे काश्मीर शैव, वीर शैव, इस तरह से शैव की, शिव की उपासना के भी अलग-अलग पद्धतियां विकसित हुई भारत में। जैसे शाक्त में, या मैं यूं कहूं कि योग में जैसे हठ योग वगैरह माना जाता है, या गुरु गोरखनाथ की जैसे परंपरा मानी जाती है कि उनकी अपनी अलग एक परंपरा है योग की। योग में भी कई प्रकार के योग सूक्ष्म उसके भेद माने जाते हैं, क्योंकि कोई भी एक शाखा, एक ज्ञान की विशेष धारा जब चलती है तो उसमें फिर नए नए शोध और नए नए अनुभव और नया नया चिंतन जुड़ता जाता है। तो इस तरह से वीरशैव प्रभाकर और वीरशैव मत प्रकाश, वीरशैव कर्नाटक में ज्यादा माना जाता है, आज भी कई परंपराएं, कई मठ और आश्रम और विद्यालय हैं। और कश्मीर में काश्मीर शैव, जिसको, जिस पर पंडित जगद्धर भट्ट करके एक बहुत बड़े विद्वान हुए हैं, वहां के पंपापुर नाम का, अब तो शायद कुछ और नाम है, लेकिन पंपापुर पुराना नाम है, वहां ये तेरह, तेरहवीं शताब्दी में हुए हैं जगद्धर भट्ट, और उन्होंने स्तुति कुसुमांजलि नाम के ग्रंथ लिखा है जो शिव स्तोत्रों का है। करीब उसमें उनचालीस अध्याय है और चार हजार के करीब श्लोक है, और केवल शिव की स्तुति है। और स्तुति कुसुमांजलि ग्रंथ की रचना जगद्धर भट्ट जी ने की है वीर शैव काश्मीर शैव दर्शन का विशेष रूप से उन्होंने उसमें चिंतन अपनी रचनाओं में प्रदर्शित किया है, गूंथा है। तो इस तरह से वीरशैव प्रभाकर और वीरशैव मत प्रकाश दो पत्रिकाएँ जो उस संप्रदाय की, उस पंथ की विशेष रूप से पोषक और प्रचारक थी। 1907 में जून महीने के पहले दिन को जयंती नाम का प्रथम Sanskrit दिनपत्र प्रकाशित हुआ, जिसकी हम चर्चा कर चुके हैं त्रिवेंद्रम से। इसी वर्ष 1907 में ही षडदर्शनी संस्कृतम इति पत्रिकयोः प्रकाशनम जातम। षडदर्शन की बात जैसे मैंने आपको पहले की, सिक्स सिस्टम ऑफ फिलोसॉफी और संस्कृतम सिर्फ Sanskrit नाम, आज भी एक आधुनिक Sanskrit पत्रिका संस्कृतम के नाम से आरंभ हुई है, जिसमें Sanskrit की बात, या व्हाट्सएप पर कई ग्रुप है वो अपने नाम इस पत्रिकाओं के नाम पे रखते हैं। मेरे पास मोबाइल है, मैं आपको दिखाऊंगा, जिसमें बहुत सारे करीब करीब 50-55 ग्रुप है Sanskrit वालों के। कोई Sanskrit विशारद के नाम से, कोई Sanskrit मंच के नाम से, कोई संस्कृतम, कोई सुसंस्कृतम, Sanskrit प्रचार, ऐसा करके ग्रुप के नाम रखते हैं और आपस में वो अपनी बातें, अपने विचारों को इंटरेक्ट करते हैं व्हाट्सएप पर। ये आधुनिक विधा जो 10 और 11 दिसंबर को राष्ट्रीय Sanskrit पत्रकार गोष्ठी दिल्ली में होने जा रही है, जिसका विषय है Sanskrit इन social media, संचार, सामाजिक संचार माध्यमेषु संस्कृतम, माने किस प्रकार से internet पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे, ब्लॉग राइटिंग में, ई पत्रिका के माध्यम से Sanskrit को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाया जाए, सरल किया जाए और नई जो टेक्नोलॉजी है, नए सॉफ्टवेयर बनते हैं, उसके माध्यम से Sanskrit का प्रचार कैसे किया जाए, यानी लोगों तक पहुंचाया जाए। जो मानते हैं या ऐसी एक भ्रांत धारणा कि Sanskrit कठिन है, क्लासिकल है, बहुत मतलब श्रम करना पड़ता, ऐसा बिल्कुल नहीं है। केवलम किंचित अभ्यासेन एव संस्कृतम अवगन्तुं, पठितुं, लेखितुं च जनाः पारयति इत्येव मनीषा अस्ति अस्याः संगोष्ठ्यायाः संस्कृतज्ञानां च। तो यही एक उद्देश्य है कि Sanskrit को अधिक से अधिक सरल करके लोगों तक पहुंचाया जाए, जिससे उनका आत्मविश्वास बढ़े। सामान्याः अपि जनाः केवलं यथा कांचिदपि अन्यां भाषाम् अवगन्तुं, लेखितुं, पठितुं पारयन्ति, तद्वत् संस्कृतभाषामपि भाषितुं शक्नुवन्ति इत्येष लक्ष्यमस्ति Sanskrit संगोष्ठ्याः। और इन पत्र पत्रिकाओं का भी लक्ष्य हमेशा यही रहा है। षडदर्शनी और संस्कृतम ये दो पत्रिका है, सिक्स सिस्टम ऑफ फिलोसफी की बात की और Sanskrit साहित्य की बात की। और आगे की बात मैं आपके सामने रखूंगा, बहुत विस्तार है। हम देखते हैं कि किस प्रकार से Sanskrit की पत्र पत्रिकाएं प्रतिवर्ष एक नहीं एक से अधिक प्रकाशित होती रही है, इस इतिहास से हम जानते हैं, और आधुनिक रूप में इन पत्रिकाओं का किस प्रकार से हमारे जीवन में योगदान है, हमारे सामने है। इतना कहकर अपनी बात यहाँ मैं पूरी करता हूँ और एक बार फिर से मैं दीपावली की शुभकामना और गोवर्धन पूजा, भैया दूज की शुभकामनाओं के साथ आपसे विदाई लेता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद Dr. Baldevanand Sagar जी। मेरा एक छोटी सी मंशा ये है कि हमने देखा कि आधुनिक और समकालीन भारत में कई सारे प्रयोग हुए, कई सारी पत्रिकाएं निकली जो कि बात करती थी साहित्य या गद्य पद्य काव्य की। क्या ऐसे कोई नए प्रयोग हो रहे हैं, कोई नए अभ्यास ऐसे हो रहे हैं जहाँ पे हम वाणिज्य, अर्थ और विज्ञान को हम Sanskrit भाषा में पब्लिश करने की, पढ़ने की या सोशल मीडिया को यूज़ करने की, नए संचार पद्धति को यूज़ कर इस्तेमाल करने की हम इसमें बात करते हों, तो ऐसी चीज़ों पे भी मैं आपसे चर्चा करना चाहूँगी।
पढ़ सके। जी जी।
धन्यवाद मित्रों हमारे साथ जुड़ने के लिए for Edusat on Sanskrit journalism. आप ये वीडियो यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं और अपने कमेंट्स ज़रूर ईमेल कर सकते हैं। धन्यवाद।